अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, वीडियो नंबर चार में हम सबक हेलन केलर में हेलन केलर के कारनामों के बारे में जानते हैं। हेलन केलर को इंसानी फलाह बहबूद के कामों से बड़ी दिलचस्पी थी। उन्होंने तालीम हासिल करने के बाद अपनी बकिया ज़िंदगी लोगों की खिदमत के लिए वक्फ़ कर दी। अंधों और बहरों की खिदमत को उन्होंने अपना नस्बुल ऐन बना लिया था। फलाही कामों के लिए उन्होंने दुनिया के 25 ममालिक का दौरा किया और वहाँ के अंधों और बहरों को राहत पहुँचाई। उनकी तकरीरों से माजूरों की ढारस बनती और उनकी मायूसी उम्मीद में बदल जाती। खिदमत खल्क के इस मकसद ने दुनिया के बड़े बड़े हुक्मरानों को मुतासिर किया और उन्होंने हेलन केलर को इनकी खिदमात के एतराफ़ में कई एज़ाज़ात से नवाजा। इन्हें अमन के नोबल इनाम से भी सरफराज किया गया। इस इनाम को लेने के लिए जब वो गई तो इनसे सवाल किया गया कि ज़िंदगी में आपको सबसे ज़्यादा मुतासिर करने वाली शख्सियत कौन थी? हेलन ने अपनी उस्तानी का नाम बड़ी इज़्ज़त और एहतराम से लिया और उस्ताद और शागिर्द की यह जोड़ी सारी दुनिया में बेमिसाल है। और जहाँ हेलन का नाम लिया जाता है, वहाँ एनी सुलिवान को भी याद किया जाता है। हेलन केलर और एनी की दोस्ती इतनी मशहूर हुई कि उनकी ज़िंदगी पर बहुत सी फ़िल्में भी बनाई गई। आज हेलन केलर के नाम पर सैकड़ों फलाही अदारे सारी दुनिया में माजूरों की खिदमत में मसरूफ़ हैं। हेलन की याद को ज़िंदा रखने के लिए मुख्तलिफ़ ममालिक में इनके नाम की शाहराहें बनाई गईं, चौराहों को उनका नाम दिया गया। शुमाली अमरीका में हेलन के वतन टसकेम्बिया में उनका मुजस्समा नस्ब किया गया है। गूंगेपन की हालत में हथेली पर टमक टपकने वाले पानी के कतरों के एहसास से पहला लफ्ज़ पानी सीखने के बाद मुसलसल मेहनत और मशक्क़त से अपने गूंगेपन पर फ़तेह पाने वाली हेलन केलर का इंतकाल यकम जून सन उन्नीस सौ अड़सठ को हुआ।
इस वक्त तो वो अट्ठासी बरस की थी। आखिर उम्र तक वो आँखों से अंधी और कानों से बहरी रहीं। अपनी माजूरियों के बावजूद उन्होंने अंधों बहरों की फलाह के लिए ऐसे काम किए जो तमाम होश हवास के मालिक अफराद से भी मुमकिन नहीं।